नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप Computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, Computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम TRANSMISSION MODES को समझने वाले हैं। TRANSMISSION MODES यह Computer Network का टॉपिक है जो कि बार-बार Competitive EXAM में पूछा जाता है। इस टॉपिक से कई प्रश्न Competitive EXAM में पूछे जाते हैं। तो पहले हम यह समझते हैं कि TRANSMISSION MODES होते क्या हैं। ट्रांसमिशन का मतलब होता है संचार और मोड का मतलब होता है तरीका, मतलब संचार का तरीका, उसे कहा जाता है ट्रांसमिशन मोड। जब भी दो डिवाइसेस आपस में इंफॉर्मेशन को शेयर करती हैं, सूचनाओं का आदान प्रदान करती हैं, तो उसे कहा जाता है ट्रांसमिशन या कम्युनिकेशन भी कहा जाता है। तो एक मशीन से दूसरी मशीन तक या एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक डेटा को ट्रांसफर करने का तरीका क्या होगा, वह होता है ट्रांसमिशन मोड। मतलब एक यूजर की इंफॉर्मेशन को दूसरे यूजर तक भेजने का कौन सा तरीका यूज किया जा रहा है, वह होता है ट्रांसमिशन मोड। डेटा को एक मशीन से दूसरी मशीन तक या एक यूजर की इंफॉर्मेशन को दूसरे यूजर तक भेजने के लिए ट्रांसमिशन MODES का यूज किया जाता है। यह ट्रांसमिशन MODES तीन प्रकार के होते हैं, simplex, half duplex, full duplex, जिनसे बार-बार क्वेश्चन हमारे Competitive EXAM में पूछे जाते हैं। तो हम देखते हैं ट्रांसमिशन मोड होते क्या हैं। एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक डेटा को ट्रांसफर करने के लिए ट्रांसमिशन MODES का उपयोग किया जाता है। एक यूजर यदि अपनी इंफॉर्मेशन को दूसरे यूजर को ट्रांसफर कर रहा है, सेंड कर रहा है, तो एक यूजर की इंफॉर्मेशन को दूसरे यूजर तक भेजने के लिए ट्रांसमिशन का एक मोड यूज किया जाता है। ट्रांसमिशन MODES को communication modes या कम्युनिकेशन मेथड भी कहा जाता है। जो ट्रांसमिशन मोड होते हैं वह communication modes भी कहलाते हैं या कम्युनिकेशन की मेथड भी कहलाती हैं, क्योंकि ट्रांसमिशन का मतलब होता है संचार करना, सूचनाओं का आदान प्रदान करना, और कम्युनिकेशन का मतलब भी होता है इंफॉर्मेशन को शेयर करना। तो जो ट्रांसमिशन मोड हैं उन्हें communication modes या कम्युनिकेशन की मेथड भी कहा जाता है। और ट्रांसमिशन मोड को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, simplex, half duplex, full duplex. इन तीनों टॉपिक से कई क्वेश्चन Competitive EXAM में बार-बार पूछे जाते हैं। तो अभी हमने समझा ट्रांसमिशन मोड का इंट्रोडक्शन। ट्रांसमिशन MODES मतलब संचार का तरीका। जब कोई संचार किया जाएगा, सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाएगा, तो वह किस तरीके से किया जा रहा है, वह होते हैं ट्रांसमिशन मोड। मतलब एक डिवाइस की इंफॉर्मेशन को दूसरी डिवाइस तक भेजने के लिए ट्रांसमिशन मोड या communication modes का यूज किया जाता है, जो कि तीन प्रकार के होते हैं, simplex, half duplex और full duplex. अब हम एक एक मोड को डिटेल में समझने वाले हैं। तो देखते हैं simplex क्या होता है। simplex simplex को सिंपल से समझ लीजिए, simplex को सिंपल से आप समझ सकते हैं। simplex सिंपल कम्युनिकेशन का तरीका है, सिंपल ट्रांसमिशन का तरीका है simplex. यह एक यूनिडायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है। यूनिडायरेक्शनल मतलब एक ही दिशा में इससे कम्युनिकेशन किया जा सकता है। यूनिडायरेक्शनल, यूनि मतलब एक ही डायरेक्शन में। तो यह आपसे पूछा जा सकता है Competitive EXAM में कौन सा कम्युनिकेशन मोड यूनिडायरेक्शनल होता है, तो simplex जो है वह यूनिडायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है। simplex को वन वे कम्युनिकेशन भी कहा जाता है, यह भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। simplex को वन वे कम्युनिकेशन भी कहा जाता है, मतलब एक ही साइड पर एक ही डायरेक्शन में इससे कम्युनिकेशन की जा सकती है। यह एक डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसफर करने के लिए उपयोग किया जाता है। यदि आपको एक ही डायरेक्शन में हमेशा डेटा भेजना है, एक ही डायरेक्शन में डेटा का कम्युनिकेशन करना है, ट्रांजैक्शन करना है, तो आप यूज कर सकते हैं simplex टेक्निक का। simplex क्या करता है? एक ही दिशा में हमेशा डेटा को ट्रांसफर करता है, कभी भी दूसरी दिशा में, दूसरे डायरेक्शन में डेटा का कम्युनिकेशन नहीं हो सकता है। simplex ट्रांसमिशन में सेंडर केवल डेटा को सेंड करता है और रिसीवर केवल डेटा को रिसीव करता है। जो simplex होता है उसमें सेंडर जो होता है, सेंडर मतलब डेटा को भेजने वाला और रिसीवर मतलब डेटा को प्राप्त करने वाला। तो हमेशा सेंडर ही सेंड करेगा और रिसीवर केवल रिसीव करेगा। यह होता है simplex. इसीलिए इसे यूनिडायरेक्शनल कम्युनिकेशन भी कहा जाता है, इसे वन वे कम्युनिकेशन भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें डेटा को केवल एक ही दिशा में भेजा जाता है, कभी भी दूसरी दिशा में डेटा को नहीं भेजा जा सकता है। सेंडर हमेशा डेटा को सेंड करता है और रिसीवर हमेशा डेटा को रिसीव करता है। इसके एग्जाम्पल भी हैं, जैसे कि रेडियो, रेडियो का जो प्रसारण होता है वह हमारा simplex कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है। simplex कम्युनिकेशन के दो एग्जाम्पल यहां पर हमने एक्सप्लेन करे हैं, एक रेडियो और एक कीबोर्ड। जो हम रेडियो यूज करते हैं, एफएम यूज करते हैं, वह simplex का एग्जाम्पल है। साथ ही साथ COMPUTER का जो कीबोर्ड होता है वह भी simplex का एग्जाम्पल है, क्योंकि जब आप कीबोर्ड से डेटा इनपुट करते हैं तो केवल डेटा को COMPUTER सिस्टम में भेजा जाता है, कीबोर्ड से केवल डेटा को COMPUTER सिस्टम में एंटर किया जाता है। तो simplex एक ऐसा कम्युनिकेशन होता है जिसमें हमेशा डेटा का कम्युनिकेशन एक ही डायरेक्शन में होता है। सेंडर केवल डेटा को सेंड करता है और रिसीवर केवल डेटा को रिसीव करता है। यहां पर हमने एक डायग्राम से भी इसको एक्सप्लेन किया है। यह एक सेंडर है और यह एक रिसीवर है। सेंडर हमेशा डेटा को सेंड करेगा और रिसीवर हमेशा डेटा को रिसीव करेगा। यह कौन सी टेक्निक के थ्रू हो रहा है? simplex के थ्रू। यहां पर ट्रांसमिशन का जो मोड है वो कौन सा है? simplex है। तो हमने अभी ट्रांसमिशन का एक पहला मोड समझा जो कि होता है simplex. Simplex यूनिडायरेक्शनल होता है, वन वे कम्युनिकेशन भी कहा जाता है। इसमें केवल एक ही डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसफर किया जाता है। जब सेंडर डेटा को सेंड करेगा तो रिसीवर केवल डेटा को रिसीव कर सकता है। इसमें कभी भी रिसीवर डेटा को सेंड नहीं कर सकता है और सेंडर कभी भी डेटा को रिसीव नहीं कर सकता है। तो यह होता है simplex. अब हम दूसरा ट्रांसमिशन मोड देखने वाले हैं जो होता है half duplex. Half duplex, half duplex, इसको इसके नाम से समझिए, half duplex मतलब आधा काम करता है यह, आधा, हाफ। यह एक टू वे डायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है। टू वे डायरेक्शनल मतलब दोनों दिशाओं में कम्युनिकेशन कर सकता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में कम्युनिकेशन किया जा सकता है। मतलब सेंडर डेटा को सेंड भी कर सकता है, डेटा को रिसीव भी कर सकता है, रिसीवर डेटा को रिसीव भी कर सकता है, सेंड भी कर सकता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही वर्क किया जा सकता है। जब सेंडर डेटा को सेंड करेगा तो रिसीवर रिसीव करेगा, और जब रिसीवर सेंड करेगा तो सेंडर रिसीव करने लगेगा। मतलब कम्युनिकेशन दोनों डायरेक्शन में हो सकता है, दोनों दिशाओं में हो सकता है, बट जब एक डिवाइस डेटा को सेंड करेगी तो दूसरी डिवाइस रिसीव करेगी, और जब दूसरी डिवाइस सेंड करेगी तो पहली डिवाइस क्या करेगी, रिसीव करेगी। उसे कहा जाता है half duplex. कम्युनिकेशन हो तो दोनों दिशाओं में सकता है, दोनों डायरेक्शन में हो सकता है, लेकिन एक बार में केवल एक ही डायरेक्शन में कम्युनिकेशन किया जा सकता है, उसे कहते हैं half duplex. Half duplex दोनों डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसफर करने की सर्विस प्रोवाइड करता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में डेटा ट्रांसफर किया जा सकता है। half duplex आपको दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान करने की सुविधा तो देता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में, एक ही दिशा में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है। इसका एग्जाम्पल होता है वॉकी टॉकी। वॉकी टॉकी जो मैच में एम्पायर को आपने देखा होगा लिए रहते हैं, पुलिस जो यूज करती है वॉकी टॉकी, वह half duplex का एग्जाम्पल है। यहां पर सेंडर है, रिसीवर है, यह दोनों half duplex कम्युनिकेशन का यूज कर रहे हैं। यहां पर और कंडीशन को अप्लाई किया जाता है, और मतलब जब सेंडर डेटा को सेंड करेगा तो रिसीवर रिसीव करेगा, और जब रिसीवर सेंड करेगा तो सेंडर रिसीव करने लगेगा। तो यहां पर सूचनाओं का आदान प्रदान दोनों डायरेक्शन में तो हो सकता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है। यह होता है हमारा half duplex transmission मोड। इसे टू वे डायरेक्शनल कम्युनिकेशन कहा जाता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है। half duplex मतलब एक समय पर कोई भी एक व्यक्ति सेंड कर सकता है तो दूसरा व्यक्ति रिसीव कर सकता है। जब दूसरा व्यक्ति सेंड करेगा तो पहला व्यक्ति रिसीव करेगा। इसे कहते हैं half duplex. इसका एग्जाम्पल होता है वॉकी टॉकी। अब हम अपने last transmission mode full duplex को समझने वाले हैं। यह सबसे अच्छा कम्युनिकेशन का टाइप होता है फुल डुप्लेक्स। इसके नाम से ही समझ सकते हैं, फुल डुप्लेक्स मतलब फुल वर्क देता है, फुल वर्क करता है, फुल डुप्लेक्स। यह एक वाई डायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है। वाई डायरेक्शनल का मतलब क्या है? दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है, वाई डायरेक्शनल। यह एक वाई डायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है। एक समय पर दोनों डायरेक्शन में कम्युनिकेशन किया जा सकता है। एक ही समय पर दोनों डायरेक्शन में दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन में सेंडर और रिसीवर एक साथ डेटा को सेंड और रिसीव कर सकते हैं। जब सेंडर डेटा को सेंड कर रहा है उसी समय पर डेटा को रिसीव भी कर सकता है, और जब रिसीवर डेटा को रिसीव कर रहा है तो उसी समय पर सेंड भी कर सकता है। इसका एग्जाम्पल होता है टेलीफोन या मोबाइल कम्युनिकेशन, जिसमें हम डेटा को सुनते भी रहते हैं और डेटा को बोलते भी रहते हैं। तो यह होता है फुल डुप्लेक्स, जहां पर सेंडर और रिसीवर एक साथ सूचनाओं का आदान प्रदान करते रहते हैं। कभी सेंडर डेटा को सेंड करता है, कभी रिसीव करता है, कभी रिसीवर डेटा को रिसीव करता है और सेंड भी कर सकता है। तो जब एक साथ सेंडर और रिसीवर दोनों डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं तो उसे कहा जाता है फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। और फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन में एंड कंडीशन का यूज किया जाता है। एंड मतलब सेंडर सेंडर भी है और रिसीवर भी है, रिसीवर रिसीवर भी है और सेंडर भी है, दोनों एक साथ डेटा को सेंड भी कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं। यह होता है हमारा फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। तो आज की वीडियो में हमने कम्युनिकेशन के टाइप्स या कम्युनिकेशन के मोड्स, ट्रांसमिशन के मोड्स को समझा, जो कि तीन प्रकार के होते हैं। simplex, जो हमेशा एक ही डायरेक्शन में डेटा को सेंड करने की सर्विस देता है। half duplex, जो एक समय पर एक ही डायरेक्शन में डेटा को सेंड करने की सर्विस देता है, लेकिन दोनों डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है। तीसरा होता है फुल डुप्लेक्स, जो एक समय पर दोनों डायरेक्शन में डेटा को शेयर करने की, ट्रांसफर करने की सर्विस प्रदान करता है। आप सभी टॉपिक को पढ़ें, समझें। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।